जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक नई Video में। तो जी हाँ, DRDO ने जो anti tank guided missile Nag है उसके फाइनल user trials को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। तो इस मिसाइल के बारे में जानने से पहले ये Video देखिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि आखिरकार हुआ क्या है। तो हुआ यह है कि कल यानी 22 अक्टूबर को सुबह छः बज के पैंतालीस मिनट पे DRDO ने इसका सक्सेसफुली ट्रायल कर लिया है और इसका जो ट्रायल हुआ है वो हुआ है Pokhran range यानी Rajasthan से। तो इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि हमारी दूसरे देशों पे जो डिपेंडेंसी है, जिसे हम खरीदते हैं इसे दूसरे देशों से, वो ख़त्म हो जाएगी। हम या तो यूएस या तो इसराइल से इसे परचेज़ करते हैं। अभी जब चाइना के साथ हमारा क्लैश बढ़ा, खासकर जो गलवान की हिंसा हुई थी, उसके बाद से हमें आनन फानन में इसराइल से उनकी जो Spike anti tank guided missile है उसके करीब 200 ऐसे मिसाइल्स को परचेज़ करना पड़ा। तो अब जब हमने इसको खुद ही डेवलप कर लिया है और अब ये इंडक्शन के लिए रेडी है, तो हम इसे बड़े आसानी से अपने चाइना बॉर्डर या इसे पाकिस्तान बॉर्डर पे इंडक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे इसे डिप्लॉय कर सकते हैं। तो अब हम पूरी तरीके से anti tank guided missile की इस एरिया में हम सेल्फ रिलायंट हो चुके हैं और ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ी बात है। तो आइए इस मिसाइल के बारे में जानते हैं। इसे nag missile कहा जाता है। ये एक anti tank guided missile है, जिसका मतलब आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये टैंक्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए है। इसका एक और नाम है जिसके बारे में आपने नहीं सुना होगा, इसे प्रोस्पिना भी कहते हैं। प्रोस्पिना एक्चुअली इसके लैंड वर्जन का नाम है। इसके कई सारे वर्जन हैं, लैंड, एयर। ये एक थर्ड जनरेशन मिसाइल है। जैसे एयरक्राफ्ट के कई सारे जनरेशन होते हैं, वैसे ही इस मिसाइल के भी कई सारे जनरेशन हैं। और ये एक फायर एंड फॉरगेट मिसाइल है, मतलब कि इसे आपको फायर करने के बाद इसके टारगेट की कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ये उसे अपने आप ढूंढ लेती है। आपको इसके टारगेट के सामने आके फायर करने की ज़रूरत नहीं है। ये इसमें जो इंफ्रारेड इमेजिंग कैपेबिलिटी है वो इसे कैपेबिलिटी देती है टैंक्स को ढूंढने का और उन्हें डिस्ट्रॉय कर देने का। तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो अराउंड 90% है और जो कि काफ़ी अच्छी है। एक ऑल वेदर मिसाइल है, आप गर्मी ठंडी बरसात कभी भी यूज़ कर सकते हैं। इसके स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा सा समझेंगे तो ये है पूरी मिसाइल। इसकी लेंथ है वो करीब 6 फीट की है, इसका मास करीब 43 केजी का है और इसमें जो warhead इस्तेमाल हो जाता है या जिसे हम warhead कैरी कर सकते हैं वो कैपेबिलिटी इसकी 8 केजी की है। इसका जो ये फ्रंट पार्ट है इसमें ऑप्टिकल सिस्टम्स लगा हुआ है, मतलब कि इसका गाइडेंस सिस्टम इसके आगे है। फिर आता है इसका मिडल पार्ट। मिडल पार्ट में यहाँ पे मेन warhead है और मेन warhead के पीछे सेंसर पैकेजेस लगे हुए हैं। और तीसरा है इसका रियर एंड। रियर एंड में यहाँ पे बूस्टर्स हैं, मतलब इसको बूस्ट करने के लिए बैटरीज और चीज़ें लगी हुई हैं। इसका प्रोपल्सन सिस्टम है।
तो ये है इस मिसाइल का स्ट्रक्चर। warhead का मतलब आसान भाषा में एक्सप्लोसिव होता है, जैसे बॉम्ब बनाने के लिए एक्सप्लोसिव यूज़ होते हैं, वैसे ही मिसाइल्स वगैरह में वॉरहेड्स नाम दिया जाता है, उसमें जो एक्सप्लोसिव यूज़ होते हैं उनको वॉरहेड्स कन्वेंशनल भी हो सकते हैं, न्यूक्लियर भी हो सकते हैं, किसी भी तरीके के हो सकते हैं। इसके कई सारे वेरिएंट्स भी हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसके जो लैंड वर्जन है उसको प्रोस्पिना कहा जाता है। वैसे ही इसका एक man portable anti tank guided missile है जिसे M P A T G M कहा जाता है, इसे भी डेवलप किया जा रहा है। इसमें इसके फ़ायदा क्या है? फ़ायदा ये कि इसे एक सोल्जर आसानी से अपने कंधे पे कैरी कर सकेगा, ये एक मैन पोर्टेबल मिसाइल होगी। दूसरा है इसका एयर वर्जन जिसे हम हेलेना बोलते हैं या ध्रुवास्त्र बोलते हैं। हेलेना नाम इसका इसलिए पड़ा है क्योंकि इसको लॉन्च करने के लिए हेलीकॉप्टर का यूज़ होता, तो इसीलिए इसका नाम हेलीकॉप्टर प्लस नाग हेलेना पड़ा है। तीसरा इसका एक अपग्रेडेड वर्जन है हेलेना का, उसे सेंट बोलते हैं। अभी 19 अक्टूबर को ही इसका भी ट्रायल हुआ है। सेंट का मतलब है यहाँ पे stand off anti tank guided missile, इसके भी ट्रायल चल रहे हैं। इसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा है, करीब 20 किलोमीटर तक है। जिस मिसाइल का अभी परीक्षण हुआ है उसकी रेंज 500 मीटर से 4 किलोमीटर तक है, वो लैंड वर्जन है। हेलेना की करीब 10 किलोमीटर तक है और ये जो सेंट वर्जन डेवलप किया जा रहा है ये करीब 20 किलोमीटर तक इसकी रेंज होगी। तो ये करीब 500 मीटर से 20 किलोमीटर तक की एक लंबी दूरी की एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल बन चुकी है। अब हम जानेंगे कि इस मिसाइल को प्रोड्यूस कौन करेगा। देखिए, जो DRDO है उसका काम है रिसर्च करना, डेवलप करना, उसको डिज़ाइनिंग करना। अब ये जब इसके ट्रायल्स कंप्लीट हो गई तो इसकी जो प्रोडक्शन होगी वो DRDO नहीं करेगा, वो इसे देगा एक दूसरे डिफेंस पीएसयू को जिसका नाम है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड। तो इस मिसाइल की जो प्रोडक्शन शुरू होगी वो बीडीएल करेगा और इसका जो कैरियर है, जो इस मिसाइल का प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है namica nag missile carrier, इसके बारे में मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ। ये वीडियो आप ज़रूर देखिए अगर आपने नहीं देखा है। इसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा आपको, तो ये आप ज़रूर देख लीजिएगा। जो तो जो इसका कैरियर है नामिका, उसका प्रोडक्शन करेगी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड मेदक। ये दोनों लोग मिलके डेवलप करेंगे। और ये जो नामिका है ये एक बीएमपी बेस्ड सिस्टम है। बीएमपी का मतलब है कि बीएमपी एक्चुअली इसका जो फुल फॉर्म है वो रशियन है, उसे जानने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब है कि एक आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल। तो ये जो आपको दिख रहा है इसे आप चाहे चेसी समझिए या बेस समझिए, ये एक बीएमपी का है, मतलब एक आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स का है। तो ये इसका करियर है और इसके ऊपर ये जो मिस, ये सिस्टम मिसाइल सिस्टम है, यहाँ पे नाग मिसाइल्स यूज़ होंगी और यहीं से इसको फायर किया जाएगा। तो इस तरीके से भारत ने अपना एक खुद का anti tank guided missile develop कर लिया है। जब से चाइना के साथ टेंशन हमारी बढ़ी है तब से जैसे भारत ने अपनी सारी डिफेंस प्रोडक्शन को इतना स्पीड अप कर दिया है कि आपको हर दिन न्यूज़ मिलती होगी कि आज भारत ने इस मिसाइल का परीक्षण किया है। तो इससे एक चीज़ पता चलता है कि कहीं ना कहीं हम जाग गए हैं जब से चाइना हमारे दरवाजे पे खड़ा हुआ है। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा हुआ है कि हमें समझ में आ गया है कि हमें सेल्फ रिलायंट बनना बहुत ज़रूरी है।
तो इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद ये था कि आपको एक इन्फॉर्मेशन मिले। ये न्यूज़ देने के लिए मैंने वीडियो नहीं बनाई, न्यूज़ तो आपको कहीं भी किसी भी न्यूज़ चैनल पे मिल ही जाएगी, लेकिन मैं आपको चाहता था कि आपकी इन्फॉर्मेशन बढ़े, आपकी जो इस अपने देश के बारे में जो नॉलेज है उसकी डिफेंस, मैन्युफैक्चरिंग, मिलिट्री वो थोड़ी इंक्रीज़ हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए क्योंकि उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ऐसी वीडियोज़ बनाने के लिए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।